कि पद्मश्री का अवार्ड आप उनको देते हैं जो कहते हैं कि देश आजाद 2014 में हुआ, आप उनको क्यों नहीं दिए जो लॉकडाउन में, जो कोरोना के वक्त में राशन बांट रहे थे। अगर हीरोइन को देना था तो हमारे सोनू सूद भी हीरो थे, आप क्यों नहीं उनको दिए? उन्होंने हिंदुस्तान में आज के डेट में अगर आपको नेता बनना है तो बहुत आसानी से बन जाएंगे, बहुत आसानी से। क्या करना है आपको? सारा दिन मोदी जी, मोदी जी, मोदी जी, मोदी जी का माला जपना है। कभी देखिए कोई योगी जी, योगी जी का माला जप रहा है तो मंत्रिमंडल में जगह मिल रहा है, कहीं अमित शाह जी, अमित शाह कर रहा है उनको मंत्रिमंडल में जगह मिल रहा है। तो जो जितना नाम जप पाएगा उनको उतना ही अच्छा पोजीशन मिलेगा। तो आप कह दें कि सरदार वल्लभ भाई पटेल का आपका जो प्यार है वो दिखावा है, आप जो नेताजी सुभाष चंद्र के लिए प्यार करते हैं वो दिखावा है, महात्मा गांधी के लिए आपका प्यार दिखावा है, या इस देश की रानी झांसी रानी का प्यार जो है दिखावा है। अच्छा हुआ ये सलमान खान ने नहीं कहा, ये शाहरुख खान ने नहीं कहा, क्योंकि शाहरुख खान के बेटे ने ड्रग्स लिया, वो भी गलत था, वो भी गलत था, वो जेल के हवा गया। मैं इसका स्वागत करता हूं कि जो गलत करेगा उसको जेल का हवा चखना पड़ेगा। तो अडानी के जो एयरपोर्ट में मिला वो जेल क्यों नहीं गया? तीन तीन हजार टन मिल रहा है गुजरात में, मॉडल ऑफ गुजरात। कंगना रनावत एक Dalal Kangana रनावत है, उसका पूरा नाम है Dalal Kangana रनावत। बीजेपी की दलाली कर रही हैं, बीजेपी की गुलामी कर रही हैं। जिस तरह से उन्होंने अपमान किया पूरे सवा सौ देशवासियों का, उन्होंने अपमान किया हमारे तमाम वीर जवानों का, उन्होंने अपमान किया हमारे तमाम शहीदों का, जो शहीद इस देश के लिए, इस देश की आज़ादी के लिए अपनी जान की आहुति दे दी है। वो कंगना रनावत कह रही है कि देश को आज़ादी भीख में मिली और कह रही है देश को आज़ादी 2014 में मिली। मुझे शर्म आता है उन बीजेपी के दलालों पर, बीजेपी वालों पर कि आप कहाँ हैं और आप चुप क्यों हैं, क्यों आपके मुंह से आवाज़ नहीं निकल रहा है। मैं हैरान हूं कि हमारे आरएसएस करने वाले भाई क्यों चुप हैं, क्यों बजरंग दल वाले चुप हैं। कि आप जब नारा लगाते हैं कि देश हित में हर कुछ हो रहा है, तो ये आपका देश हित है क्या? यही अच्छे दिन है कि जहां कंगना, Dalal Kangana रनावत कह रही है कि देश को आज़ादी 2014 में मिली है। हमारे वीर जवानों का, चंद्रशेखर आजाद का, शहीद भगत सिंह का, अशफाकुल्ला खान का, आप बताएं ये सब बलिदान को वो दलाली कर रही हैं। मुझे शर्म आता है, शर्म आता है मुझे कि मैं ऐसे देश में रह रहा हूं जहां मेरे वीर जवानों का अपमान हो रहा है और हम कुछ कर नहीं पा रहे हैं। मुझे शर्म आता है। ये पूरे देश के सवा सौ करोड़ हमारे देश नागरिक का है। ये अपमान उन माओं का है जिन्होंने अपने बच्चों की जान की आहुति दी है, इस देश के समर्पित किया है। ये अपमान उनका है जो आज़ादी के वक्त लड़ते लड़ते शहीद हो गए हैं, अंग्रेजों के खिलाफ, तमाम ऐसी ताकतों के खिलाफ लड़के देश को आज़ाद दिलाया, उनका अपमान है और ये अपमान हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। मैं आपको कहना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से, हालत बंगाल मुझे मालूम है कि शायद आपकी चैनल मेरी बात को।
देश के प्रधानमंत्री को, देश के गृह मंत्री को यह बात पहुंचाए कि पद्मश्री का अवार्ड आप उनको देते हैं जो कहते हैं कि देश आजाद 2014 में हुआ, आप उनको क्यों नहीं दिए जो लॉकडाउन में, जो कोरोना के वक्त में राशन बांट रहे थे। अगर हीरोइन को देना था तो हमारे सोनू सूद भी हीरो थे, आप क्यों नहीं उनको दिए? उन्होंने आपका बैनर नहीं लगाया, आपका फोटो नहीं लगाया, तो आप उनको अवार्ड देने के बिना उनके घर में रेड करवाते हैं। वाह रे मोदी जी, वाह रे देश का ये कानून चल रहा है। मुझे घिन्ना आ रहा है ऐसी राजनीति पर, मुझे घिन्ना आ रहा है ऐसी पावर पर जो पावर देश हित में सिर्फ और सिर्फ दिन रात डुबाने का काम कर रही है। और मैं कंगना रनावत को, Dalal Kangana रनावत को आपके चैनल के माध्यम से कह देता हूं, अगर आपने पूरे देश से माफी नहीं मांगा तो मैं आपके ऊपर एफआईआर करूंगा, पीआईएल करूंगा। ये कंगना रनावत, Dalal Kangana रनावत फेल हो चुकी हैं। उनका हर फिल्म फ्लॉप जा रहा है। अश्लील फिल्में बना रही थी, वो भी फ्लॉप जा रहा है। उनका दाल नहीं कर रहा है बॉलीवुड में, तो उनको लगा कि हिंदुस्तान में एक ऐसी पावर है जो तरह राज कर रही है, जहां आप उनकी दलाली करें तो आपको अच्छा पोजीशन मिल जाएगा। और ये दलाली करने का काम कंगना रनावत ने किया है। और वो दलाली आज सिर्फ नहीं, जब हमारे किसान मर रहे हैं, ठंड में किसान मर रहे थे, वहां भी उन्होंने दलाली किया। जहां हमारे किसान के ऊपर गाली चढ़ा दिया जा रहा था, वहां भी वो दलाली कर रही थी। हर बार दलाली कर करके, दलाली कर करके, क्योंकि उनको मालूम है कि जिस तरह से देश के तमाम मीडिया, तमाम पावर, तमाम तख्त में बैठे हुए तमाम लोग आज बीजेपी के दलाली कर रहे हैं, उनको अच्छा पोजीशन मिल रहा है, इसलिए वो दलाली करते करते उनको भी पद्मश्री का अवार्ड मिल गया। वाह रे दुनिया, वाह रे हिंदुस्तान की ताकत फरोश, एक ऐसी ताकत जो सिर्फ और सिर्फ हमारे देश को तोड़ने का काम कर रही है। ये मैं कहना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से, जिस तरह से पद्मश्री अवार्ड दे करके आप मुझे बताएं, क्या और पद्मश्री के लायक नहीं थे लोग? क्यों?
कौन हकदार था? कौन हकदार था?
सोनू सूद हकदार था। अगर फिल्म इंडस्ट्री की बात की जाए तो सोनू सूद एक ऐसे हीरो थे, एक ऐसे अभिनेता थे जिन्होंने रियल लाइफ में काम किया, जिन्होंने कोरोना में, पैंडेमिक में रास्ते में उतर के जो लोग घर नहीं जा पा रहे थे उनके लिए गाड़ी का इंतजाम, जो लोग खा नहीं पा रहे थे उनके लिए खाने का इंतजाम, रास्ते में जो लोग ठीक से पानी जिनको नहीं मिल रहा था उनके लिए तमाम सुविधा उन्होंने कराया। तो ये मोदी जी का इंसाफ था कि उनको पद्मश्री तो दूर की बात, उनके घर में ईडी, सीबीआई जैसे श्री भेज दी है। अब भेजने के बाद सिर्फ यही नहीं बल्कि यह भी कहा गया कि कंटिन्यू इनके ऊपर नजर रखा जाएगा। क्यों? उन्होंने फोटो आपका नहीं लगाया बोल करके, उन्होंने आपकी तारीफ नहीं की। क्यों करेंगे तारीफ? क्यों करेंगे आपका तारीफ? तो कंगना जैसे दलाल करेंगे जिनका फिल्म भी फ्लॉप हो रहा है, तो चाह रहे हैं कि राजनीति में रोटी सेक कर हिंदुस्तान में आज के डेट में अगर आपको नेता बनना है तो बहुत आसानी से बन जाएंगे।
बहुत आसानी से। क्या करना है आपको? सारा दिन मोदी जी मोदी जी मोदी जी मोदी जी का माला जपना है। कभी देखिए कोई योगी जी योगी योगी का माला जप रहा है तो मंत्रिमंडल में जगह मिल रहा है, कहीं अमित शाह जी अमित शाह कर रहा है उनको मंत्रिमंडल में जगह मिल रहा है। तो जो जितना नाम जप पाएगा उनको उतना ही अच्छा पोजीशन मिलेगा। यही है इस देश का एक तानाशाही हुकूमत, जो हुकूमत देश को सिर्फ वगराने का काम कर रही है। हिंदू मुसलमान के नाम पर भैया बंगाल की जनता ने तो इनको करारा जवाब दिया। हिंदुस्तान की जनता मोदी जी को कह रही है कि भैया भूख लगेगा तो खाना खाएंगे, गोबर नहीं। हिंदुस्तान की जनता कह रही है कि भाभी जी का पापड़ से कोरोना नहीं भागेगा, वैक्सीन लेना पड़ेगा। हिंदुस्तान की जनता कह रही है कि रोजगार दीजिए, पकौड़ा बेच करके हमारा गुजारा नहीं चलेगा। ये हिंदुस्तान की जनता आज कह रही है। क्यों चुप है मोदी जी? क्यों नहीं बोल रहे हैं वो? क्या यह अपमान आपका नहीं है? आप कहते हैं, मैं तमाम बीजेपी करने वाले से पूछता हूं, बीजेपी का हर एक कर्मी से पूछता हूं, आप कहते हैं कि हम हिंदुस्तान के सबसे ज्यादा प्यार करने वाले सैनिक हैं, माने बीजेपी करने वाले एक नंबर सैनिक है भाई हिंदुस्तान के। हमारा तृणमूल वाले लोग का दो नंबर दो नंबर में आता है उनके नजर से। तो आप अगर एक नंबर है तो आपके गला में आवाज क्यों नहीं आ रहा है? क्यों आप Dalal Kangana के खिलाफ नहीं बोल रहे हैं? क्यों आपने मोदी जी को नहीं कहा कि पद्मश्री अवार्ड को वापस लिया जाए? क्यों क्यों चुप हैं आप? मैं ये सवाल करना चाहता हूं।
अगर अवार्ड वापस नहीं होता तो आप लोग क्या करेंगे?
अगर अवार्ड वापस नहीं लिया, सबसे पहले उनको तमाम दलाल मीडिया को, क्योंकि मीडिया इसको दिखा रही नहीं, आप जैसे जो चैनल है जो सच को बाहर निकालने का काम कर रही है वही दिखा रहे हैं। अच्छा मीडिया जितना भी रहा, अच्छा माने दलाल मीडिया, अब वो भी मीडिया दलाल हो गया, कभी कंगना दलाल, कभी मीडिया दलाल, खाली दलाली चल रहा है, दलाली चल रहा है। तो ये जो मीडिया दलाल मीडिया है वो मीडिया चुप बैठ करके है और वो प्रशंसा कर रही है कि मिला है तो बहुत अच्छी बात है और मिलना चाहिए। ले मेरा भाई, ये है देश का कल्चर, जहां देशद्रोही, आप मुझे बताएं उनका नाम अच्छा हुआ, ये सलमान खान ने नहीं कहा, ये शाहरुख खान ने नहीं कहा, क्योंकि शाहरुख खान के बेटे ने ड्रग्स लिए, वो भी गलत था, वो भी गलत था, वो जेल के हवा गया। मैं इसका स्वागत करता हूं कि जो गलत करेगा उसको जेल का हवा तकना पड़ेगा। तो अडानी के जो एयरपोर्ट में मिला वो जेल क्यों नहीं गया? तीन तीन हजार टन मिल रहा है गुजरात में, मॉडल ऑफ गुजरात, मोदी जी का सबसे पहला मॉडल, हिंदुस्तान तो दूर की बात, मॉडल ऑफ गुजरात में तीन तीन हजार टन मिल रहा है, वहां पर एक को भी सजा नहीं मिला। क्यों भाई? क्योंकि इनके ही भाई दोस्त है, इनके बिजनेस पार्टनर है, इनको तो गरीबों को मारना है। तो अब अच्छा हुआ कि ये बात सलमान खान ने नहीं कहा, शाहरुख खान ने नहीं कहा, या हमारी नेत्री ममता बनर्जी, क्योंकि भाई हिंदुस्तान की सबसे बड़ी सेकुलर नेत्री का नाम ममता बनर्जी है, उन्होंने नहीं कहा, वरना आप तो भैया एनएसए लगा देते, आप तो देशद्रोही का इल्जाम लगा देते। हो सकता अब तक का तो भैया पूरा पूरा दिल्ली के पुलिस जितने बड़े बड़े हैं, जितने बड़े बड़े एजेंसी हैं, आकर के ममता बनर्जी के घर में चारों बगल से घेर लेते हैं।
कि आपने था कहा है देश हित में ये गद्दारी है। अब क्यों चुप है भाई आप? क्यों आपका आवाज नहीं निकल रहा है? तो आप कह दें कि सरदार वल्लभ भाई पटेल का आपका जो प्यार है वो दिखावा है, आप जो नेताजी सुभाष चंद्र के लिए प्यार करते हैं वो दिखावा है, महात्मा गांधी के लिए आपका प्यार दिखावा है, या इस देश की रानी झांसी रानी का प्यार जो है दिखावा है? क्या आपके लिए चंद्रशेखर आजाद का जो प्यार था इस देश के लिए समर्पित किया था, क्या वो बेकार गया है? या आप मुझे बताएं जो देश में हमारे जवानों जो आज भी शहीद हो रहे हैं बॉर्डर में लड़ाई करते करते, हमारी देश की हिफाजत करते करते, क्या वो सब ऐसे ही बेमाने हैं? मोदी जी ने बचा लिया, मोदी जी ने देश को आजाद दिला लिया। मोदी जी ने 2014 में आजादी नहीं बल्कि देश को गुलाम बनाया है। गुलामी का नाम ममता बनर्जी खत्म करने जा रही हैं और ये गुलामी का आवाज खत्म करने का बंगाल से शुरू हुआ है, दिल्ली तक जाएगा ये आवाज। मोदी जी और उनकी सरकार परेशान होकर के हमारे किसान भाइयों के हित में बिल को वापस लिया गया, वहां ये Dalal Kangana कह रही हैं कि ये जिहादी हैं और इन जिहादियों का सपोर्ट करना, इन जिहादी के ऊपर जो कृषि कानून वापस लेना, ये जिहादी हक में बेहतर हो रहा है। आप बताइए, देश में हमारे किसान भाइयों को जिहादी कहा जा रहा है, क्या ये हमारा भारतवर्ष है जहां हमारे किसान को जिहादी बोला जा रहा है? ऐसे Dalal Kangana को मैं वार्निंग देना चाहता हूं कि अगर इस तरह का दलाली जैसे शब्द आप कहेंगे तो आपके ऊपर हमारे हिंदुस्तान के तमाम वैसे सेकुलर लोग, तमाम रहने वाले लोग आपके ऊपर सवाल उठाएंगे और आपके ऊपर कार्रवाई करेंगे, लीगल एक्शन लिया जाएगा आपके ऊपर।